नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का मेरे चैनल पे और इस वीडियो में हम आज बात करेंगे टॉप फाइब अपकमिंग स्मार्टफोन इन इंडिया तो आप सभी सिविन्थी है कि इस वीडियो को अंतर देखिएगा तो चलिए शुरू करते हैं पहला स्मार्टफोन है MI10 Pro इस फोन में आपको SuperMO LED 6.67 इंच का स्क्रीन के साथ गोरिला गुलास 5 मिलता है कैमेरे की बात करें तो इस फोन में Quad कैमरा है 108 MP की में कैमरा, 12 MP की टेली फोटो कैमरा, 5 MP की टेली फोटो कैमरा विज 5 एक्स जूम और 20 MP का अल्टर वाइड सेल्फी की बात करें तो इसका फ्रंट कैमरा 20 MP का है इंटनर मेमोरिया को दो वैरिंट में मिलता है पहला है 256 GB और दूसरा 512 GB रैम भी दो वारेंट में मिलता है 8GB और 12GB Unfortunately इस फोन में आपको कोई भी microSD card slot नहीं मिलता है अब बैटरी की बात करें तो इस फोन में 4500 Ampere की बैटरी है साथ में 50W की fast charging इस फोन की कीमत लगबग 51190 है अगर आप चातें कि मैं इस फोन की comparison Samsung S20 जे करूँ तो नीचे comment मुझे बताए दूसरा फोन है Vivo V19 Pro इस फोन में Super AMOLED 6.5 का screen है ये फोन में भी quad camera है 64MP का main camera, 8MP का ultra wide camera, 2MP का macro camera और 2MP का depth camera फ्रंट आपको dual camera मिलता है 32MP का wide और 8MP का ultra wide इसमें इंटर्ले मेमोरी एक ही variant में उपलब्द है वो है 128GB RAM इस फोन में 8GB का ही है और इसमें भी आपको microSD card slot नहीं मिलता है इस फोन में battery 4500mAh की है साथ में 33W की fast charging इस फोन की expected price है 34,990 तीसरा स्मार्ट फोन है OnePlus 8 Lite हाली में release हुई OnePlus 8 Pro का Lite वर्जन है इस फोन में 566.4 इंच का AMOLED स्क्रीन है इस फोन में triple camera है 48MP का main camera 16MP का ultra wide camera और 12MP का टेलिपोर्ट इसमें 16MP का front camera है इसमें भी internal memory एक variant का 128GB का ही है with no expandable memory इसमें RAM भी एकी variant 8GB का ही है इस फोन की battery 4000mAh है with 30W का fast charging हाला कि इस फोन की expected price 37,590 है चौथा है Realme X50 Pro 5G ये फोन के display 6.44 इंच की है साथ में Gorilla Glass 5 इसमें भी quad camera है 64MP main camera 12MP टेलिफोर्ट कामरा 8MP ultra wide और 2MP depth camera front dual camera है 32MP और 8MP ultra wide internal memory दो वेरिंट में है 128GB और 256GB RAM थ्री वेरिंट में है 6GB, 8GB और 12GB बैटरी 4200mAh की है with 65W fast charging जो की आधी गंटे में 100% चार्ज कर सकती है लास्ट बट नॉट लीस्ट में आता है Redmi K30 Pro डिस्पली का साइफ 6.67 इंच है इसमें भी बाग की फोन की तरह quad camera है 64MP main, 5MP telephoto macro, 13MP ultra wide, 2MP depth camera front pop-up 20MP का camera है internal memory फिरसे दो वेरिंट में है 128GB और 256GB RAM भी दो वेरिंट में 6GB और 8GB और जाद तर फोन की तरह SD card slot नहीं है फोन की बैटरी 4700MH की है जो 33W का fast charge इसका विदावा है कि ये फोन 63 minute में 100% charge हो सकती है तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? कमेंट में मुझे पता है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली नोटिफिकेशन बेल को भी आउन कर ले ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पाउसता रहे तो मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद झाल